नमस्कार के हर्याना पे आप सभी दस्कों का स्वागत है। और दूसरा स्थान हासिल किया था। महज 11,000 वोटों के अंतर से उनको प्राजे का सामना करना पड़ा था। तो इस बार उन्होंने उस 11,000 के वोटों को अंतर को कम करने के लिए किस तरह की तयारी की हैं, किस तरह से लोगों के बीच में जा रहे हैं और किस तरह से आने वाले चुनाओं के लिए वो तयारी कर रहे हैं। तो टिकट को ले करके उनका क्या कहना है। तमाम सवालों के जवाब आज हम जानेंगे शिश्पाल जी कहरवाला से तो वो आज हमारे साथ मौजूद हैं। चलिए जानते हैं उनसे। शिश्पाल जी सबसे पहले स्वागत आपका कहर यान। लगबग चुनाओ जो हारने के बाद एक मन्तन किया जाता है तो आपने वो मन्तन किया होगा कहां कमी लगी होगी आपको कि यहां इस जगह पे कमी रही थी तो हमें हार का सामना करना परोगा। कमीया हार में कई होती है दस साल सासन किया हमने केंदर में भी किया यहां हर्याना में भी सासन किया और एक कॉंग्रेस के परती तमाम कई ऐसे मुद्ध अन्ना हजारे जी आए जिस पर कार उन्होंने ब्रस्टाजार के लांच लगए लोगों को लगा कि कॉंग्रेस पार्ट प्रइश्टाचार मुद्दे को और । दस साल का शासन की एंटी इनकमिनसी तमाम मुद्दे से थे जिनके कारण हमारे लोकल भी मुद्दे होते हैं कुछ जिस पे मैं जाना नहीं चाहूँगा कालावाली की जनता और तमाम साथ ही जानते भी हैं कि एक दो मुद्देश से हुए जिनके कारण हमें हार का सामना करना अपड़ा वरना कालावाली की सिट कॉंग्रेस पार्टी की ही थी चलिए सिश्पाल जी एक आपके कांग्रेस से ही नेता है बरत सिंग बैनिवाल जी उन्होंने सवाल उठाए थे कि कॉंग्रेस में जो टिक्टो का बटवारा है वो सही से नहीं होता आगे उमीदवार देख करके नहीं दिया जाता अलांकि सिफारिश ज़्यादा इस पार्टी में चलती है तो इस बारे में आप क्या कहना चाहेंगे बरत सिंग बैनिवाल जी को भी दो बार टिक्ट मिली है और ये पार्टी हाइकमान का काम है कि पार्टी किसको टिक्ट दे रही है मेरे को मिली बरत सिंग बैनिवाल जी को भी नी पहले भी वहाँ कोई और कंडिडेट था अब भी कुछ और थे और आगे प्रिस्तितियां देखी जाती है कि कॉंगरिस पार्टी के लिए कौन काम कर रहा है कौन जीतने के लिए काम कर रहा है कौन कॉंगरिस को जीताने के लिए काम कर रहा है और कौन अपने लिए कर रहा है तमाम ऐसी बातें सारा कुछ सोस मज़कर पार्टी टिक्ट देती है और मेरा मानना है कि आगे भी जब पार्टी टिक्टें देगी तो सोस मज़कर देगी और ठीक देगी असर एक मापसे ये सवाल और भी करना चाहूंगा कि आप कालावाली हलके में चुनाव के लिए परचार कर रहे हैं लोगों के बीच जा रहे हैं लेकिन चर्चा भीच भीच में ये भी सुनने में आ रहे है कि डॉक्टर अशुक तमर है वो यहां कालावाली से चुनाव लड़ने बाले हैं दोक्टर अशोक तमर हर्याना प्रदेश के अध्यक्स हैं और प्रदेश अध्यक्स का दायतु होता है कि वो सभी जंगे विनिंग कंडिडेट देखे कि कौन कहां जीत सकता है और उनका एक अधिकार छेतर ये भी है कि वो अगर जहां से लड़ना चाहे वो लड़ सकते हैं का उनका आशिरवाद भी सिस्पाल कहरवाला पर है कालावाली में और अगर वो चाहेंगे तो लड़ सकते हैं और वो प्रदेश में कहीं से भी लड़ सकते हैं ये उनके लिए खुला उफर है पूरा प्रदेश उनके नतरतव में कांग्रेश पार्टी इतनी मजबूत स्थित में आज है और जिस प्रकार से उन्होंने कांग्रेश को हर्याना में उभार कर पर्थम जरणी में लाए हैं तो उनका हक है कि हर्याना के किसी भी हिस्से में वो चुनाव लड़ें और वो निश्ची दूरूप से जीतेंगे और हर्याना का जो नेतरतव है वो करेंगे सर इनेलो और अकाली कि गठबंदन के हिसाब से यहां पर कालावाले में चुनाओ लड़ा जाता था और अकाली दल का ही MLA यहां से बनता था फिलाल भी मौझूदा समय में भी अकाली दल का ही MLA है तो अभी इनेलो और अकाली दोनों अलग-लग हो चुके हैं मानते हैं कि इसका प्रोफिट जो है वो कॉंग्रेस को कहेंने कहीं होने वाला प्रोफिट दोनों तरीके से था अगर वो इस बार गठबंदन के साथ लड़ते हैं तो भी जनता उनको दिखाती ही कि आपका जो नापा गठबंदन दस साल जिस परकार कालावाली के लोगों को जा है अब उनका बदला लेने के टाइम आया है दूसरा अब अगर वो अलग होके लड़ते हैं तो मैं मानता हूं कि उसी में भी उनको बुरी तरीके से जनता उनको सबक शिकाएगी कि पहले आप आपका भाईचारा था अब ऐसा क्या हो गया कि आप अब अलग होके लड़ किया है और आज जिस SYL को लेकर इंडियान नेशनल लोग दल अलग हुई है उसको तमाम हमारे साथियों को ये पता है कि जब अकाली दल का मुक्या मंतरी स्री परकास सिंग बादल जी ते तब एक दिन भी उन्होंने ये नहीं का कि हमें SYL का पानी चाहिए जैसे ही वो सक्त पार्टी के हाथ में कुछ नहीं है ये सुप्रीम कोर्ट में मामला चल रहा है और उसका जो आदेश जिस परकार से भी आता है सारी सरकार उसको मानने हैं और हमें भी मानने हैं तो ये जिस परकार का बरम भला कर लोगों को गुमरा करने की कोशिज कर रहे हैं इस बार मेरा म लगता है कि जो भारतिया जंटा पार्टी में फैसला होता है माने सुप्रेम कोड का उसको इंप्लिमेंट कर लिया जाता है और जो इन के हित में नहीं होता उस पे इपना काणून बना देते हैं अबेपीछे जो सुप्रेम कोड ने एक ओर जारे किया था SC-ST Act के संबंद में और वही मामला Supreme Court ने जो order जारी किये थे और SYL का मामला भी Supreme Court में ही चल रहा है तो उसको implement कर दिया गया इसको नहीं किया गया इस पे आप क्या कहेंगे निश्चित रूप से मैं इस बात को मानता हूँ कि भारतिय जनता जो ग्यानी है जो राजनितिक रूप से जो सक्सम है वो लोग कहते हैं कि ये ताना साई वाला साअसन है और ताना साई वाले साअसन में यही होता है कि जो साअसन को अच्छा लगे वही implement होता है तो भारतिय जनता पार्टी के बारे में बिलकुल है राय बिलकुल ठीक है जो उनका ठीक लगता है वो चीज लागू होती है जो उनको ठीक नहीं लगता उस पे वो आंखें मुंद के बैठ लेते हैं सर एक सवाल ये है मेरा कि कॉंग्रेस में जो गुटबाजी चल रही है उससे क्या आप Lawrence Party को नुक्सान होता है मेरा मानना है कि Congress Party में गुटबाजी नहीं है वेचारिक मत्वैद हरवेक्ती में होते है एक party के तमाम लोगों में वेचारिक मत्वैद हो सकते है परन तु जहां तक आप Congress Party की बात करेंगे जिनको आप गुटों में बंटा हुआ देख रहे हैं वो सभी अपने अपने इसाब से कॉंगर्स पार्टी को मदबूत करने में लगे हुए है सबका देह यह है कि हर्याना में कॉंगर्स पार्टी और इस देश में कॉंगर्स पार्टी कैसे आई सबका ज्यान उधर है आपने देखा होगा कि पिछले एक साल में जितनी रेलिया हुई है कोई भी एक दूसरे के खिलाफ नहीं कॉंग्रेस पार्टी को मजबूत करने के लिए काम में लगे हुए है कहीं भी कोई गुटबाजी नहीं है हाँ ठीक है कई बार विचारिक मदबेत दो वेक्तियों की हो सकते है नहीं तो यहाँ हर्याना में सबी कॉंग्रेस जन एक है और जब चुनाव होगा तब आप देखेंगे सबी एक मंच पे कॉंग्रेस पार्टी की और हर्याना की जनता की लड़ाई हम एकटे होके लड़े में आने वाले चुनाव में कालावाली हलके की कॉंग्रेस पार्टी क्या कहते है कालावाली हलके की कॉंग्रेस पार्टी का यही है कि हमने कालावाली के साथ साथ हर्याना की सबी और जो सिर्साज ले की आसपास की जिटे हैं इनमें भी हम कॉंग्रेस पार्टी को जिताने का काम करें और कालावाली की कॉंग्रेस ने तो त्या कर लिया है कि इस बार जो वर्षों से यहां इनों का कभी भाजपा के साथ कभी अकाली दल के साथ जो खेल चल रहा है इसको बेनकाब करके कॉंग्रेस पार्टी को यहाशासन में लाना है और कालावाली की जनता इसके लिए बिल्कुल त्यार है असर मुख्यमंत्री के अगर बात करें तो आप किन्हें बनाने की पक्ष में बात करेंगे यह मुख्यमंत्री बनाना कांग्रेस पार्टी में मुख्यमंत्री का बड़ हो और जो काम करता है जो जड़ा काम कर रहा है मुख्यमंत्री बनेगा चुक्रिया जो कालावाली हलके में लेकर के वो लोगों के बीच जाएंगी और इनलो और अकाली दल के गटबंदन की बात इन्होंने कहेंगी किस परकार से इन्होंने दस सालों से लगातार जंता को गुम्रा करके अपना विदायक यहां से बना करके बेजा हलंकि कालावाली हलके का विका हलके की दशा और दिशा दोनों बदल दी जाएगी खैर ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा कि जनता क्या तैद करती है जनता के हाथ में कि आखिर आने वाले समय में वो किसे अपना विदायक चुनती है लेकिन वाइदे और मनसूबे इनकी खरे दिखाई दे रहे हैं कैमरा सेयोगी मुकेश बैनिवाल के साथ रमेश जाखर के हरियाना